नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की वीडियो है स्टडी इन शेंगन कंट्रीज़। तो आज सब कंट्रीज़ के बारे में मैं फिर एक बार डिस्कस करूंगा, शेंगन की जितनी भी कंट्रीज़ हैं। मैंने फिर बताया कि जितनी भी हम शेंगन कंट्रीज़ है that is on our tips, जहां पर हम नंबर ऑफ एप्लीकेशंस डालते हैं। हमें मालूम है कि कौन सी कंट्री के अंदर वीज़ा सक्सेस रेट कैसा है according to your profile. Spouse के साथ जा रहे हैं, विदाउट स्पाउस जा रहे हैं, इकोनॉमिकल देख रहे हैं, फ्री में देख रहे हैं, प्रीवियसली रिफ्यूज्ड हैं, डिपोर्टेड हैं, तो we know कि आपकी प्रोफाइल को कहाँ पर डाला जाए। एक वो कंसल्टेंट है जो सिर्फ एक ही कंट्री को आ, मार्केट के अंदर प्रमोट कर रहा है, फिनलैंड को ही, जहाँ वो कंसल्टेंट है जो सिर्फ कनाडा को ही प्रमोट करता है, जहाँ ऑस्ट्रेलिया को ही प्रमोट करता है, या सिर्फ यूके को ही प्रमोट करता है, जैसे यूके की भेड़ चाल चली हुई है। बट हमारे पास ऐसा सिस्टम नहीं है। अगर आप ना आपकी एलिजिबिलिटी कनाडा के लिए बनती है तो फर्स्टली वी विल प्रेफर कि आप कनाडा की ओर तवज्जो दें, उसको भी हम अप्लाई कर सकते हैं आपकी प्रोफाइल देखने के बाद। We are representing number of universities there और number of colleges there in Canada. उसकी भी हमारी एक सीरीज़ चल रही है ऑलरेडी, जिसके अंदर मैंने बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ को टच किया हुआ है। हर एक यूनिवर्सिटी और हर एक पब्लिक कॉलेज के ऊपर मेरी एक कंप्रहेंसिव वीडियो लगातार आ रही है कनाडा से रिलेटेड। ऐसे ही हम हर एक कंट्री के अंदर टेक्निकल हैं। तो अभी एक कंसल्टेंट के थ्रू आप अप्लाई करते हैं सिर्फ फिनलैंड का, उसके बाद फिनलैंड के अलावा एक दो और कंट्रीज़ के ऑप्शंस मिल सकते हैं, या कनाडा को प्रमोट कर रहा वो कनाडा के अलावा एक दो और कंट्रीज़ के ऑप्शंस दे देगा। बट Crown Immigration की फिंगर्स के ऊपर हैं ये छब्बीस कंट्रीज़ शेंगन की, और चार ईयू कंट्रीज है जो अभी तक शेंगन के साथ ज्वाइन नहीं की है। इवन इसके अलावा भी हमारे पास बहुत सारी कंट्री, हंड्रेड कंट्रीज़ हैं टोटल, जहाँ पर हम स्टूडेंट्स के ऑप्शंस प्रोवाइड करते हैं। तो सबसे पहले ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया में जाना है तो सितंबर इंटेक सब कंट्रीज़ के ऑलरेडी ओपन है। अभी ये लेकर चलिए कुछ के क्लोज़ होने वाले हैं विद इन वन और टू वीक्स के अंदर, तो डिपेंड है कि आप चाहते क्या हैं। बेल्जियम में जाना है तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। कौन सी कंट्री में आपने अपना ब्लॉक अकाउंट की रिक्वायरमेंट रहती है, जहाँ स्टूडेंट डिपॉजिट दिखाना पड़ता है, या जीआईसी दिखाना पड़ता है, या फंड ट्रांसफ़र करने पड़ते हैं मेंटेनेंस के, it is again depend. Check Republic में आपने डालना है, डेनमार्क के अंदर आपने डालना है, डिपेंड है आप स्पाउस के साथ जा रहे हैं तो देन वी विल रिकमेंडिंग कि हाँ आपको हम कौन सी कंट्री के अंदर डालें। इसी तरीके से हर एक प्रोफाइल को चेक करने के बाद क्या आपका स्टडी में बहुत ज़्यादा गैप है, क्या आप ऐसी यूनिवर्सिटीज़ और ऐसी कंट्री में डालना चाहते हैं शेंगन के अंदर जहाँ पर आपकी कहीं पर इंटरव्यू ना आए, बट आपकी प्रोफाइल क्या है चेक करने के बाद हम बता सकते हैं। इसी तरीके से इस्टोनिया है, इस्टोनिया में भी we are applying number of cases. Estonia जो कि बा, बाल्कन स्टेट जहाँ जिसको हम ईस्टर्न यूरोप कहते हैं। इसी तरीके से हमारे पास फिनलैंड है, फ्रांस है। फिनलैंड के अंदर नंबर ऑफ़ एप्लीकेशंस डल रही हैं और फिनलैंड ही एक ऐसी कंट्री है और फ्रांस ही एक ऐसी कंट्री है और जर्मनी ही एक ऐसी कंट्री है जिसका सबसे ज़्यादा आपको पोस्ट स्टडी परमिट मिलता है आफ्टर कंप्लीशन ऑफ स्टडी। और आप चाहते हैं कि सर मैं उस कंट्री के अंदर जाना चाहता हूं जहां पर maximum part time working allow हो और यहाँ पर मैक्सिमम पोस्ट स्टडी परमिट मिले। आपकी प्रोफाइल को देखने के बाद वी कैन सजेस्ट कि अभी आपको क्या करना चाहिए और कहाँ पर आपकी एप्लीकेशंस डालनी चाहिए। अभी ग्रीस में डालना है या जर्मनी में डालना है, अगेन डिपेंड कि ग्रीस का वीज़ा सक्सेस रेट कैसा है। जर्मनी में Free Study है वहाँ की सारी की सारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, बट ब्लॉक्ड अकाउंट की एक ऑब्लिगेशंस हैं। ये कौन बता सकता है? वो ही बता सकता है जो टेक्निकल है। हंगरी में डालना है, हंगरी गवर्नमेंट भी हंगेरियन स्टाइपेंडियन प्रोग्राम है वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें आपकी इंटायर स्टडी, आपकी अकोमोडेशन, इवन एयर टिकट तक की आपको रीइंबर्समेंट मिलती है। फिर मैंने बता दिया टेक्निकल कौन है जो आपको इसके बारे में बता सकता है, जिसको इन कंट्रीज़ के बारे में नॉलेज है। इटली, इटली के नाम पर सिर्फ आपसे हमने अप्लाई करने के नाम पर, सिर्फ स्कॉलरशिप के नाम पर, या सिर्फ आपका वीज़ा अप्लाई करने के नाम पर लाखों रुपए लेने हैं, उससे कैसे अवेयर होना है और वीज़ा सक्सेस रेट कैसा है। नंबर ऑफ वीडियोज़ है इटली की हमारे चैनल के ऊपर, वहाँ जाकर भी आप देख सकते हैं। आइसलैंड है, डेनमार्क का पार्ट है, आइसलैंड के अंदर भी यूनिवर्सिटी है, उसमें भी हम आपके एडमिशन करवा सकते हैं। डिपेंड है आप चाहते क्या हैं। फिर हमारे पास है लाटविया, लथुनिया। अभी लथुनिया में कौन सी प्रोफाइल को हम डाल सकते हैं जिन्होंने मास्टर के लिए जाना है, या लथुनिया का इस साल वीज़ा सक्सेस रेट कैसा था, प्रीवियस तीन साल का वीज़ा सक्सेस रेट कैसा रहा है, लाटविया में डालना है तो क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, क्या बच्चे के पास रियल फंड्स या रियल डॉक्यूमेंट या फेक डॉक्यूमेंट लगाकर लाटविया का अप्लाई करते हैं तो क्या हैपनिंग हो सकती है, हेलो वेरीफाई क्या है, एआईसी क्या है, ओसीएम में इनविटेशन क्या है, ये वो ही टेक्निकल बता सकता है जिनको इन कंट्रीज़ के बारे में नॉलेज है। लग्जमबर्ग जो कि Free Study प्रोवाइड करता है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को, वहाँ पर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, वहाँ पर भी हम आपका एडमिशन करवा सकते हैं। लिस्टनस्टाइन छोटी सी कंट्री वर्ल्ड की, उसके अंदर भी एक यूनिवर्सिटी है, उसमें भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकता है। डिपेंड अगेन कि आप चाहते क्या हैं। माल्टा प्रमोटेड कंट्री, दे धड़ाधड़ मार्केट के अंदर प्रमोशन चलती है, चैनलों के ऊपर माल्टा को इस वे से प्रमोट किया जाता है कि जिसका वीज़ा सक्सेस रेट बहुत ईजी है और बहुत जल्द वीज़ा दे रहा है, बट उसके उल्ट है। माल्टा में भी जाना है, we will proceed your application University of Malta के लिए। अगर आपके पास six I L T S band है तो then there is no problem for visa. But आप चाहते हैं कि बस मैं जो सामने वाला एजेंट बताता है, ड्रीम दिखाता है, उसने बता दिया कि माल्टा का हो गया, ऐसा नहीं है। माल्टा के अंदर नंबर ऑफ रिजेक्शंस आती हैं, बट फिर डिपेंड आपके कंसल्टेंट और आपके ऊपर ज़्यादा है कि आपकी रिसर्च कैसी है, इन कंट्रीज़ के ऊपर। फिर हमारे पास नॉर्वे, जो कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को फ्री में स्टडी प्रोवाइड करता है। अभी डिपेंड है कि आपका कंसल्टेंट कैसा है, कैसा है, वो किस वे से आपके केस को रिप्रेजेंट करता है, डिपेंड है ना। नीदरलैंड, नीदरलैंड्स का वीज़ा सक्सेस रेट हाईएस्ट है। इन कंट्रीज़ जितनी भी मैं बोल रहा हूँ, कौन सी कंट्री का हाईएस्ट वीज़ा सक्सेस रेट है, कौन सी कंट्री का पचानवे परसेंट है, कौन सी कंट्री का फिफ्टी परसेंट है, कौन सी कंट्री का एट्टी परसेंट है, आपका कंसल्टेंट बता सकता है। जैसे हम इन कंट्रीज़ के नाम बता रहे हैं, ऐसे ही ये कंट्रीज़ भी हमारी फिंगर्स के ऊपर हैं और हम आपकी हेल्प कर सकते हैं आपकी प्रोफाइल देखने के बाद। अभी पोलैंड प्रमोटेड कंट्री है, नंबर ऑफ रिफ्यूज़ल्स आती हैं, एडमिशन हंड्रेड परसेंट है वहाँ पर विदाउट एनी प्रॉब्लम, बट वहाँ पर क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, कौन सी प्रोफाइल का वीज़ा निकल सकता है, अगर वीज़ा रिफ्यूज़ होता है तो आपका कंसल्टेंट एम्बेसी से फाइट करके कैसे वीज़ा ले सकता है, यही एक कॉम्पिटेंसी है आपके कंसल्टेंट के अंदर अगर वो पोलैंड को भी प्रमोट करता है। बट हम पोलैंड को अवॉइड करते हैं। पुर्तगाल, पुर्तगाल में जाना है, Crown Immigration का अपना फुल फ्लेज ऑफिस है, कौन सी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, बट पुर्तगाल को लोगों के कंसेप्ट और माइंड के अंदर ऐसा है कि बहुत इजीली वीज़ा देता है, उसको अपने माइंड से निकालें। आपकी प्रोफाइल अप्रोप्रिएट है, आपके पास आई एल टी एस है, then there is no problem for study visa of Portugal. अगर आप मुझे प्रोफाइल शो करेंगे। इसी तरीके से हमारे पास स्पेन का वीज़ा जो सक्सेस रेट है, एडमिशन हंड्रेड परसेंट है, पब्लिक यूनिवर्सिटी से लेना है we can organise, but visa के लिए they are very strict. But जो स्पेन का कॉन्सुलेट मुंबई के अंदर है, they are little bit lenient if I will compare with Mumbai consulate, Delhi consulate with Mumbai consulate के साथ। बट प्रिकॉशंस क्या लेने हैं, मुंबई में अप्लाई कर रहे हैं स्पेन का वीज़ा या दिल्ली से अप्लाई कर रहे हैं, ये वही बता सकता है जिसको टेक्निकली नॉलेज है। आपका मेडिकल कितना इंपॉर्टेंट है, आपकी पीसीसी कितनी इंपॉर्टेंट है, आपने फंड किस वे से दिखाने हैं, अपने सोर्स ऑफ इनकम किस वे से दिखाने हैं। स्विट्जरलैंड को भी हम प्रमोट करते हैं, मैक्सिमम वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में भेजते हैं, जिसकी फ़ीस आप ये लेकर चलें चार हज़ार से लेकर छः हज़ार यूरो की है। बट आप लोगों ने कहाँ जाना है, प्राइवेट कॉलेजेस में, टूरिज्म हॉस्पिटैलिटी की, जिनकी फ़ीस बारह हज़ार यूरो से स्टार्ट होकर बीस बीस हज़ार यूरो की है। आप लोगों ने वैसे ट्रैप में आना है, पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में जाना है, एडमिशन किस वे से ले सकते हैं, आपका एक्सपीरियंस कितना इंपॉर्टेंट है, आपकी स्टडी कितनी इंपॉर्टेंट है, आपका पीटी या आईएलटीएस कितना इंपॉर्टेंट है, वही बता सकता है जिसको इस टेक्निकल चीज़ के बारे में नॉलेज है। स्वीडन, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को हम स्वीडन में अप्लाई करते हैं क्योंकि स्वीडन में हमारे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जाते हैं, वहाँ पर क्या प्रिकॉशंस लेना है, एडमिशंस कैसे आपका सिक्योर हो सकता है, आप अपनी रेजिडेंसी किस वे से अप्लाई कर सकते हैं, फंड्स को किस वे से एलेबोरेट करना है, बायोमेट्रिक की डेट कैसे हमने लेकर देनी है, अगर इंटरव्यू आ जाता है तो इंटरव्यू में आपसे क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये वो ही बता सकता है जिसको इसके बारे में नॉलेज है। आगे है स्लोवेनिया और Slovakia. We are putting a number of cases there in Slovenia and Slovakia. अभी स्लोवेनिया की जो वीज़ा प्रोसेस है रेजिडेंसीज की, it will take a three to six month after getting the admissions. उसमें क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, फंड किस वे से एलेबोरेट करने हैं, और क्या वहाँ से एडमिशन विदाउट आईएलटीएस आ जाता है, क्या वहाँ का वीज़ा रेजिडेंसी लेना आफ्टर एडमिशन्स कितना ईजी है, स्लोवाकिया कितनी रिजिड कंट्री है और एम्बेसी का नेचर कैसा है इंडियन स्टूडेंट्स के टुवर्ड्स, और कौन से डॉक्यूमेंटों को वहाँ से ट्रांसलेशन करवाना पड़ता है, ऑथराइज ट्रांसलेटर कहाँ कहाँ से हमने फाइंड आउट करना है अगर हम सुलवान स्लोवेनिया स्लोवाकिया जैसी कंट्री के अंदर डालते हैं। ये कंट्रीज़ जैसे मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताई हैं, इतनी कंट्रीज़ अगर आपका कोई कंसल्टेंट बता दे, मैं कहूँगा अप्लाई अपना वीज़ा उस कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई करें। किसी भी स्ट्रीम में, ह्यूमैनिटी में जाना है, इंजीनियरिंग में जाना है, मेडिकल में जाना है, बिजनेस में जाना है, Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकता है। हमें मालूम है कि कौन सी कंट्री की इकोनॉमिकल स्टडी है और किस वे से, बट आपने जाना यूके है जिसकी 16 लाख की फ़ीस है। आपने सिर्फ उसकी बात को मानना है जिसकी प्रमोशन चैनलों के ऊपर आ रही है। हम भी करते हैं बट हम फैक्ट बताते हैं। यूके को अवॉइड करने की कोशिश करता हूँ, कोई फ़ायदा नहीं है। सोलह सोलह लाख की फ़ीस लगाकर जा रहे हो तो नेक्स्ट ईयर की फ़ीस कहाँ से जनरेट करोगे? सोलह लाख की अगर जितनी फ़ीस लगाकर जा रहे हैं इतने में तो आपकी बैचलर डिग्री कंप्लीट हो सकती है शेंगन कंट्रीज़ में। ऐसे ऑप्शन हैं हमारे पास। फिर हमारे पास है यूरोपियन रोमानिया, बुल्गारिया, क्रोएशिया और साइप्रस। अभी इन चारों कंट्रीज़ में किस वे से आप जा सकते हैं, इनमें से कौन सी कंट्री बेटर है। साइप्रस को तो मैं डेली कांटा ही फेरता हूँ कि वहाँ पर जाने का फ़ायदा नहीं है, पैसे वेस्ट मत करें। लेकिन आप अनदर तीन कंट्रीज़, चाहे रोमानिया है, बुल्गारिया, क्रोएशिया को किस वे से इनकैश कर सकते हैं और कौन से बच्चों के लिए ऐसी कंट्रीज़ है, ये सिर्फ Crown Immigration ही बता सकता है। अगर आपने शेंगन में अगस्त सितंबर के इंटेक में जाना है तो इमीडिएटली स्टेप लें, क्योंकि आप ऑलरेडी लेट हैं और हमारे पास नंबर ऑफ ऑप्शंस हैं और हमारे पास नंबर ऑफ एप्लीकेशन चल रही हैं। अगर आप हमारे साथ ऑलरेडी रजिस्टर्ड भी हैं, अभी तक आपका केस अप्लाई नहीं हुआ है, तो तब भी हमारे ऑफिस में इमीडिएटली संपर्क करें ताकि आपका इन टाइम अप्लाई किया जाए। और लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि ये अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, अपने दोस्तों को जो शेंगन में जाना चाहते हैं, यूरोप में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, उनके साथ ज़रूर शेयर करें। तो लास्ट ही फिर इस वीडियो को क्लोज़ करते हैं। Thank you.